सबी को मेरा नमस्कार मैं सरिता एक बार फिर से सखी लोकवेस आप की जानकारी के साथ पिछली वीडियो में हमने SSG की रेगुलर मीटिंग की कुछ जानकारी भरी थी हमने लोन रिक्वेस्ट बनाया था आज हम लोन डिस्बर्स करना सीखेंगे जिसके लिए मैं लोन डिस्बर्समेंट टैब पर क्लिक करूँगी हमने रतनी देवी की डिमांड बनाई थी 10,000 रुपे की आज हम डिस्बर्स करने जा रहे हैं जिसके लिए हमें नाम पर ही क्लिक करना है और हम disbursement, loan disbursement summary page पर आ गई है यहां हमें edit पर click करना है यहां loan app id है loan request amount है 10,000 fund source, general common fund loan number 28 हम disburse कर रहे है previous disburse amount 0 है remaining loan request amount 10,000 रुपे है loan disburse today, आज आप कितना disburse कर रहे है हम 10,000 रुपे कर रहे है category, कमजंसन है and loan purpose, debt swapping है mode of payment हम bank से देगे, तो bank मैं select करोंगी source bank select करेंगे हम camera bank से रिन दे रहे है transaction number यह check number हमें यहां पर entry करना होगा loan periods हम 10 महीने का रख रहे हैं तो 10 महीने रखेंगे amount of installment एक हजार रुपे आ गया है interest rate 12% repayment, loan repayment frequency monthly है हम save करेंगे do you want to change the EMI schedule yes करके हम schedule को देख सकते हैं और EMI को भी change कर सकते हैं अगर हम इस महीने 500 रुपे देंगे अगले महीने 500 और उससे अगले महीने 1500 रुपे दे सकते हैं तो हम यह change कर सकते हैं save करेंगे हम यहां से save कर सकते हैं और हम scheduler को download भी कर सकते हैं scheduler download करने के लिए हम click करेंगे यहां पर हमारा scheduler है वो download हो जाएगा यहां हम जो व्यक्तिगत passbook भरते हैं सदस्थे की वो भरने से बच जाएंगे हमारा काम थोड़ा सा कम हो जाएगा लिखने का और हम इसका print निकल बाके सदस्थे को दे सकते हैं और WhatsApp पे भी share कर सकते हैं data saved successfully आप देख सकते हैं हमने loan disburse कर दिया है today disbursement में 10,000 रुपे आ गया है अगले tab पे चलते हैं अगला tab है withdrawal का यहाँ पे click करेंगे और सदस्थे अगर कुछ withdrawal कर रहा है sasg से उसकी entry हम यहाँ पे कर सकते हैं अगर कोई सदस्थे अपनी saving लेना चाहता है सदस्था समाप्त करना चाहता है तो यहाँ से हम saving withdrawal कर सकते हैं यहाँ पे भरा जा सकता है voluntary saving अगर सदस्य ने की हो तो उसको withdrawal किया जा सकता है अगर आपके किसी सदस्य ने voluntary saving नहीं की है तो आप इसको cancel कर सकते हैं हम अगले टाप पे चलते हैं यह है member summary member summary पे click करेंगे और एक-एक सदस्य को select करके हम summary check कर सकते हैं member को select करेंगे आचल पे हमने click किया है receipt from member today 200 रुपे आचल ने saving दी है इनकी total saving 20,200 रुपे हो गई है voluntary saving 0 है कोई voluntary saving इस SG में नहीं होती है total loan repayment 10,000 रुपे मूलधन दिया गया है 842 रुपे ब्याज दिया गया है और 90,000 रुपे इनका बकाया है जुर्माना इन्होंने कुछ नहीं दिया इस तरह से हम हर सदस्य की summary भी check कर सकते हैं आगे की जानकारी मैं अगली वीडियो में दूँगी धन्यवाद हुआः रुपे जगे जज़ दुपे जगे डे दुजगी भीडिक अगली तो जगे हैं आगे बुपे जगे के मास्तिताउक थाफ़े